हे गाइस, देखो Vodafone Idea में तो आपको काफ़ी अच्छा गिरावट देखने को मिल गया, लगभग दस परसेंट के आसपास। और जो ब्रोकर हैं, बड़े-बड़े दिग्गज जो ब्रोकर हैं, एनालिस्ट हैं, उन्होंने पहले से ही बता रखा था कि Vodafone Idea पाँच रुपये तक जाएगा, और लेकिन फिर भी Vodafone Idea ऊपर गया, नीचे नहीं गया। तो ये क्या होता है समझने की कोशिश करो। ये जो ब्रोकर ने पाँच रुपये का टारगेट दिया या दस रुपये का टारगेट दिया, तो ये दो चार दिनों के लिए नहीं होता, ये शॉर्ट टर्म के लिए भी नहीं होता, ये लॉन्ग टर्म के लिए भी होता है, ये लॉन्ग टर्म के लिए होता है। हम्म? तो कुछ लोग जब दूसरे दिन स्टॉक भाग जाता है तो लोग बोलते हैं भाई उसने गलत बोला, गलत नहीं बोला भाई, समझा करो, सही है। तो उसी तरीके से Vodafone Idea में जिस तरीके से गिरावट देखने को मिला, एक और स्टॉक में इसी तरीके से आपको गिरावट देखने को मिलने वाला है। तो भले ही गिरे या ना गिरे, लेकिन हमें सावधानी रखनी चाहिए भाई, याद रखो, सही है। अगर मौसम खराब हो, भले ही बारिश हो या ना हो, लेकिन आपको अपने साथ अम्ब्रेला लेके जाना चाहिए। इसको बोलते हैं एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन। एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन, अगर बारिश हो गई तो क्या करोगे, क्या करोगे, है कि नहीं है? अगर लेकर जा रहे हो अम्ब्रेला तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, लेकर वापस आना पड़ेगा। तो और अच्छी बात है ना भाई, अपना प्रोटेक्शन अपने पास लेके चल रहे हो, इससे ज़्यादा और क्या अच्छी बात हो सकती है। तो एक और स्टॉक में बहुत ज़्यादा गिरावट होने की संभावना है, तो पहले देख लो। तो वीडियो आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको बोल दूँ, मेरा एक और न्यू यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है हाई क्वालिटी स्टॉक। बहुत ही छोटा चैनल है, आप चाहो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। देखो सब्सक्राइब करना ही तो बिल्कुल फ्री है भाई, हर चीज़ तो पैसे से मिलती है, सब्सक्राइब करना ही बिल्कुल फ्री है। और इसके अंदर जो इन्फॉर्मेशन मिलती है आराम से बिल्कुल फ्री मिलती है, बस सब्सक्राइब करना आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंच जाएगी। अगर आप सोचोगे कि भाई समंदर में जा रहे हो मछली मारने के लिए और आप एक्सपर्ट भी नहीं हो तो तकलीफ तो होगी ना। तो घर के आजू बाजू कहीं पर पोंड में या कहीं पोंड वोंड में प्रैक्टिस कर लो, ज़्यादा बेटर होगा। तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। देखो यहाँ पर एक केमिकल स्टॉक ऐसा बताया गया जो लगभग आने वाले दस सालों में आपका केवल एक लाख रुपये का निवेश एक करोड़ बना सकता है, आराम से बना सकता है। और कंपनी ने बनाया भी है, और ये कंपनी पूरे मार्केट को डोमिनेट करने वाली है, मतलब हावी होने वाली है पूरे बाजार में। केमिकल है भाई, केमिकल स्टॉक है। तो मैं आपको बोलूँगा एक बार वीडियो देख लो तो सब कुछ क्लियर हो जाएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, चैनल पर जाके देख लीजिए। तो सबसे पहले तो देख लो चार्ट पैटर्न। कभी कभी मैं आपको बताता हूँ कि भाई देखो ये स्टॉक ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया, नीचे आया, अब ये स्टॉक ऊपर जाएगा। केवल चार्ट पैटर्न देख के भी बड़े-बड़े एनालिस्ट आपको बता देते हैं। हालांकि मैं उतना एक्सपर्ट नहीं हूँ, लेकिन फिर भी जो नॉलेज है वो मैं आप तक शेयर कर देता हूँ। लेकिन अभी यहाँ पर जो प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, यहाँ पर अगर आप देखना चाहोगे तो भाई इसका चार्ट पैटर्न ना कुछ है ही नहीं। इसका चार्ट पैटर्न क्या हुआ है, कुछ भी नहीं है। सीधा ऊपर गया, नीचे आया, फिर उससे भी और नीचे आया, फिर उससे भी और नीचे आया, फिर उससे भी और नीचे आया, लेकिन अभी तक इसने कंसोलिडेशन नहीं दिया है। जो कंसोलिडेट होना चाहिए था वो अभी तक नहीं हुआ है। और ये कंपनी का बहुत भारी भरकम नुकसान हो रही है। लगभग पिछले क्वार्टर में भी, उसके पिछले क्वार्टर में भी लगभग कम से कम पाँच से छः क्वार्टर रिजल्ट, मतलब नुकसान भी होता है तो नॉर्मल होना चाहिए ना भाई, बहुत हेवी हेवी कंपनी को नुकसान होता है। अब हम स्टार्ट करते हैं रिजर्व एंड सरप्लस से। ये देखोगे तो पहले लगभग कंपनी के पास थर्टी वन थाउजेंड था, अभी कंपनी के पास केवल ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है। कंपनी ने अपने रिजर्व को यूज़ किया, नहीं करता तो ज़्यादा अच्छा रहता था। लेकिन फिर देख सकते हो यहाँ पर लॉन्ग टर्म बोरिंग में देखो तो कंपनी के पास पहले एटी नाइन करोड़ के आसपास था, अभी देख सकते हैं लगभग फिफ्टी थ्री करोड़ के आसपास है, लेकिन डेट तो है। उसके बाद फिर अगर देखोगे शॉर्ट टर्म बोरिंग में तो कंपनी ने हेवी डेट उठाया, बहुत बड़ा डेट उठाया है। देखो पहले तो ज़ीरो था, अब देखो इसने लगभग जो है four thousand eight hundred eighty one के आसपास जो है कंपनी ने बोरिंग ले लिया, जो कि कंपनी को तकलीफ़ दे सकती है। यहाँ पर कंपनी को तकलीफ़ दे सकती है। तो पहले स्टार्ट करेंगे क्वार्टर रिजल्ट से। क्वार्टर रिजल्ट अगर देखोगे आप यहाँ पे, ये रहा क्वार्टर रिजल्ट। अब यहाँ पर आपको बताया जा रहा, देखो ये आपको बताया जा रहा जून तक, मार्च, दिसंबर, सितंबर, ये सभी चीज़ आपको बताई जा रही है। तो हम क्या करेंगे, डायरेक्ट ये क्वार्टर है तो हम डायरेक्ट नेट प्रॉफिट देखना स्टार्ट करेंगे। अभी तो लगभग 445 के आसपास कंपनी को नुकसान है। इसके पिछले क्वार्टर में मार्च में तो लगभग 1000 के आसपास कंपनी को नुकसान था। उसके पिछले देखोगे तो उसके पिछले दिसंबर में भी नुकसान था। फिर लॉस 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 लॉस, काफ़ी बड़ा लॉस। बीच बीच में प्रॉफिट हो भी रहा है तो टेम्पररी प्रॉफिट हो रहा है। भाई 400 नुकसान है, देखो 445 तो लॉस है, ये मिनिमम बता रहा हूँ, इधर का देख लो मिनिमम वाला सबसे छोटा कौन लॉस है, तो सबसे छोटा अगर लॉस देखेंगे तो भाई यही देखने को मिला 445 के आसपास है कि नहीं है। और 445 में से यहाँ अगर प्रॉफिट भी हुआ है तो कितना, 100, 150, इसके सामने कुछ भी नहीं है। तो एक टेम्पररी छोटा लॉस है जो कभी-कभी हो जाता है, याद रखो कभी-कभी हो जाता है, लेकिन कंपनी को काफ़ी बड़ा बड़ा नुकसान यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और कंपनी क्वार्टरली क्या ईयरली भी नुकसान हो रहा है, देख सकते हो भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिकल लिमिटेड आपको बताया जा रहा है, सही है, इलेक्ट्रिकल्स है, सही है, इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड आपको बताया जा रहा है, जिसका बीस हज़ार करोड़ के आसपास कंपनी का मार्केट कैप है। और अभी क्या खबर आई है, नीचे जाओगे हम्म, तो नीचे यहाँ पर देख सकते हैं लगभग टारगेट दिया जाए नौ घंटे पहले कि चालीस रुपये के आसपास ये जा सकता है। सोच लो सिक्सटी रुपीज़ है और फोर्टी रुपीज़ हो जाएगा। और कंपनी लगभग पहले दो चार सौ रुपये से गिरते जा रही है, गिरते जा रही है। कंपनी का लॉस भी है, बताया जा रहा है कि ये कंपनी के पास मतलब keep hope alive for loss making well stock, मतलब ये लॉस मेकिंग कंपनी है। अभी अगर आप देखना चाहते हो लॉस मेकिंग कंपनी है और ये कभी भी इसका जो है डाइवर्सिफिकेशन देखने को मिल सकता है, लेकिन उसके लिए टाइम लगेगा, उसके लिए टाइम लगेगा। तो मुझे लगता है कि देखो खरीदना और ना खरीदना तो दोनों अलग चीज़ है, लेकिन एक चीज़ है हम जो कर सकते हैं, अवॉइड कर सकते हैं, अवॉइड कर सकते हैं। और अवॉइड करने से हम अपने रिस्क को मेंटेन कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं और हम अपने प्रॉफिट को भी क्या कर सकते हैं, सिक्योर कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें के ऊपर आप अपना नज़र रखो। अभी ये देखो सिक्सटी रुपीज़ का स्टॉक है, अगर ये मान लेते हैं कल को फोर्टी भी आ जाए तो बहुत सारे लोग बोलेंगे नहीं हो सकता। ठीक है, देखो सबका अपना अपना राय होता है, आप अपनी, आपको जो लगता है वो भी आप कमेंट कर सकते हो, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ ये ऑलरेडी लगभग कंपनी काफ़ी पहले से गिरते जा रही है। एक बार टेम्प्रेरी इसने गेन किया होगा। देखो कोई भी कंपनी नई है ना, प्रोडक्शन करेगा, अपने आप को स्केल अप करेगा, ग्रोथ करेगा तो जाता है, लेकिन ये जो होता है ना ये मेजोरिटी होता है, और जिस दिन कंपनी अपने मेजोरिटी पे पहुंच जाती है ना उसके बाद केवल डिक्लाइन, डिक्लाइन और डिक्लाइन ही देखने को मिलता है। और अभी तक भारी गिरावट है। तो मैं बोलूँगा कि भेल जैसी कंपनी को अवॉइड करना चाहिए और सरकार भी कुछ ज़्यादा ध्यान दे नहीं रही है ऐसी कंपनियों के ऊपर। तो दोनों तरफ से मैं आपको बोलूँगा कि एक बार आप सोच लो तो ज़्यादा बेटर होगा।
सही है। तो अब देखो भाई, मैं ऐसी चीज़ों को बिल्कुल अवॉइड करता हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा रिस्क मेकिंग देते हैं। अब देखो मैं छोटे, आपको क्या चाहिए, आपको क्या चाहिए, पैसा चाहिए या फिर कंपनी चाहिए? नहीं, मेरे पास देखो मुझे क्या चाहिए भाई, मुझे तो पैसा चाहिए, सही है, कंपनी नहीं चाहिए। मैं क्या कंपनी को घर में लेकर जाऊंगा अपने? हाँ, मैं क्या करूंगा, कुछ नहीं करूंगा, है कि नहीं है। मुझे तो भाई पैसे चाहिए, जो स्टॉक्स में मैंने पैसे लगाया वहाँ मुझे अच्छा रिटर्न मिलना चाहिए। उसी तरीके से मैंने भी ये जो उदयपुर सीमेंट था मैंने खरीदा, अच्छा प्रॉफिट मिला, ट्राइडेंट खरीदा, अच्छा प्रॉफिट मिला, बस मुझे पैसे से मतलब है भाई। बस बीस रुपये का शेयर, आपको छोटे स्टॉक चाहिए तो टाइटन भी मैंने आपको बताया, जो देखो इसके पिछले वाले वीडियो में मैंने आपको सब कुछ बताया, प्रॉफिट ऊपर सब कुछ बताया, तो मुझे प्रॉफिट से मतलब है। तो मैं आपको बोलूँगा इससे बेटर और आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है तो आप उसको क्यों नहीं यूज़ करते। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ भेल गलत है या भेल आपको नुकसान देगा या ये वो ऐसा वैसा कुछ नहीं, आपके पास इससे बेटर ऑप्शन अवेलेबल है और कम से कम रिस्क में, तो मुझे लगता है कि आपको एक बार सोच लेना चाहिए। हम्म? और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट वगैरह जो है एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हो, सही है। यहाँ पर आपको नंबर वन स्टॉक ब्रोकर्स आपको देखने को मिल रहा है। देखो मेरे हिसाब से आपको डीमेट अकाउंट वहाँ ओपन करना चाहिए जहाँ पर आपको सब कुछ देखने को मिले। एंजल में देखोगे तो यहाँ पर आपको N S C, B S C, mutual fund सब कुछ खरीद सकते हो, कोई टेंशन की बात नहीं है यहाँ पर। और सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पर जो चार्जेस वगैरह होता है बिल्कुल फ्री होता है। Demat account free, delivery charges free, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंटरडे में, जो हर जगह देखने के लिए मिलता है। और मेरे हिसाब से देखो अनजान जगह पे डीमेट अकाउंट ओपन मत करो, नहीं तो कारी ब्रोकर जैसे लोग हो सकता है कि आपका पैसा लेके भाग जाए, जैसे लास्ट टाइम किया गया था, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ। और यहाँ पर देखो आपको वॉच लिस्ट बना के बताया जाता है कि भाई ये, ये short term, long term, intraday, future, option, Nifty, bank Nifty, ये सब कुछ आपको बताया जाता है। तो लोगों को पता चल पाता है कि मैं अपना पैसा यहाँ इन्वेस्ट करूँ, यहाँ करूँ, यहाँ करूँ, यहाँ करूँ, तो ये आपको बेसिक नॉलेज दिया जाता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह बहुत ही आराम से ओपन कर सकते हो। और कुछ भी करने से पहले एक बार सोच लो। देखो गिरा हुआ स्टॉक है तो फिर भी मैं आपको बोलूँगा कि अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार कंसल्ट कर लो, ब्लाइंडली बिलीव मत करो किसी की चीज़ पे भी।